नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे best farmer twenty YouTube channel पर। दोस्तों मैं हूं रविंदर सिंह, आप देख रहे हैं best farmer twenty YouTube channel. अगर दोस्तों इस चैनल पर पहली बार चैनल को सब्सक्राइब करें, बाजू में दिए गए बेल आइकन को दबा के ऑल के निशान पर क्लिक करें, जब भी हम वीडियो डालें आप देख पाएंगे सबसे पहले। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं कि छोटे चिक्स होते हैं तो उसकी पहचान कैसे करें कि मुर्गी है या मुर्गा, जैसे कि MALE या फीमेल का पता कैसे लगाएं कि छोटे चिक्स में। तो ऐसे देखो कि बड़े मुर्गे हो जाते हैं महीने दो महीने के तो कोई भी पता लगा लेता है तो नर है या मादा। तो अगर छोटे चिक्स होते हैं जैसे कि एक दिन का, दो दिन का, चार दिन का, एक हफ्ते का, तो उसमें पता कैसे लगाएं, तो उसमें पता लगाना बहुत ही मुश्किल होता है कि MALE फीमेल का। तो आज की वीडियो में अपन बात करने वाले हैं ऐसी तीन चार ऐसी जो चीज़ है तो उसको आप देख के पहचान के और पता कर सकते हैं कि MALE है फीमेल। तो आप दोस्तों वीडियो में बिना स्किप किए अंत तक बने रहिए। तो चलिए दोस्तों बिना टाइम गंवाए वीडियो स्टार्ट करते हैं। अगर दोस्तों आप मुर्गी पालन करते हैं तो आप या तो चिक्स खरीद के लाते हैं या आप चिक्स घर पे निकालते हैं या मशीन से, या आप मुर्गी के नीचे अंडे रख के चिक्स निकालते हैं। तो जैसे चिक्स निकल जाते हैं तो आपके मन में ये सवाल ज़रूर रहता है कि इसमें कितने MALE है कितने फीमेल है। इस चीज़ का आपको बहुत ज़्यादा मतलब रहता है कि इसको पहचानने का। तो कुछ जो ज़्यादा एक्सपर्ट लोग होते हैं वो तो पता लगा लेते हैं, लेकिन जो अपने किसान भाई है किसी को अभी तक स्टार्ट ही किया है उनको पता नहीं है तो वो छोटे चिक्स में पता नहीं कर पाते हैं, जैसे कि एक दो दिन के या चार दिन के, एक हफ्ते के, तो उन चिक्स में वो पता नहीं लगा पाते हैं कि MALE कितने हैं फीमेल कितने हैं। तो आज के वीडियो में मैं आपको विस्तार से बताऊंगा जो जितने इसमें जिससे अपन देख के पता लगा सकें, तो वो सारी चीज़ें मैं आपको आज इसमें क्लियर कर दूंगा, जिससे आप अपने घर पे आसानी से अपन किसी से मदद लिए आप चिक्स में पता कर सकते हैं कि MALE कितने फीमेल कितने। तो वो जो मैं बता रहा हूँ उसमें आपको हंड्रेड परसेंट रिजल्ट आपको मिलेगा। तो दोस्तों सबसे पहले बात करते हैं कि जैसे कि आपके चिक्स निकल गए हैं तो एक दिन के अगर चिक्स है, एक दिन से लेके सात दिन तक के चिक्स हैं, तो उसमें जो मैं आपको तरीका बताऊंगा उससे आसानी से आप पता लगा सकते हैं। इसमें जो चिक है उसके MALE फीमेल का पता लगाने के वैसे बहुत से तरीके हैं, जैसे कि जो चिक्स है उसके जो पर है उसको पर से पता लगा सकते हैं कि MALE है या फीमेल, और उसके जो दुम है उससे पता लगा सकते हैं कि MALE फीमेल का, और जो उसका बॉडी वेट है उससे भी अपन पता लगा सकते हैं, और जो उसके मल द्वार है उससे भी हम पता लगा सकते हैं कि नर है या मादा, ठीक है। इसके बाद में बात करते हैं कि इसमें और भी ऐसे तरीके हैं, जैसे कि जो चिक्स जो है उसके जो चेहरा है उस पर जो कलकी बनती है उससे भी अपन देख के पता लगा सकते हैं कि MALE फीमेल का। तो ऐसे बहुत से उनके कारण हैं, उससे अपन पता लगा सकते हैं, ठीक है। तो अपन सबसे पहले बात करते हैं कि MALE फीमेल का पता लगाने का। जैसे कि चिक्स से दो दिन का चिक्स है या एक दिन का चिक्स है, तो इसके जो पर है, तो पर को आप अंगुलियों से फैलाओगे तो उसमें जो परों की लेंथ है वो इक्वल दिखाई दे तो समझ लीजिए कि MALE है। तो MALE की यही पहचान रहती है, जो MALE की पहचान है तो उनके जो पर है वो सारे इक्वल दिखाई देंगे, ठीक है। इस तरीके से अगर आपके पास जिस चिक्स के पीछे के पर छोटे और आगे के दो तीन पर है वो बड़े होते हैं तो वो फीमेल होती है। जो फीमेल चिक है उसके आगे के पैर पर है वो बड़े रहेंगे और पीछे के पर छोटे रहेंगे, तो इक्वल नहीं रहेंगे, तो समझ लीजिए कि ये फीमेल है। इसके बाद में बात करते हैं कि इसकी दुम की। जो चिक के दुम दिखाई देती है वो फीमेल होती है, और जिस चिक के दुम दिखाई नहीं देती है बिल्कुल भी वो MALE होता है, ठीक है। जैसे कि MALE के दुम दिखाई नहीं देती है, जो फीमेल है उसके दुम दिखाई देती है। तो ये भी एक तरीका समझने का होता है कि MALE फीमेल में जिसके दुम होती है जिसके दुम नहीं होती है, तो इससे भी अपन पता लगा सकते हैं कि MALE फीमेल का, ठीक है। इसके बाद में बात करते हैं कि इसके बॉडी वेट का। दोस्तों जैसे कि चिक्स अपना चालीस ग्राम से ज़्यादा का अगर बॉडी वेट है तो इससे भी अपन पता लगा सकते हैं, चालीस ग्राम से ज़्यादा का बॉडी वेट है तो वो MALE होता है, और जो चालीस से कम होता है तो वो फीमेल होती है। इसमें दोस्तों बता नहीं सकते हैं कि हंड्रेड परसेंट नहीं है कि लगभग ये पचानवे नाइन्टी फाइव परसेंट है कि इसमें अपन पता लगा सकते हैं। जैसे कि चालीस चालीस ग्राम से ज़्यादा बॉडी वेट है तो वो MALE होता है, जो चालीस से कम होता है वो फीमेल होती है, ठीक है। इसके बाद में बात करते हैं दोस्तों उसके मल द्वार से अपन पता लगा सकते हैं। जैसे मल द्वार है उसके जो मल द्वार के नीचे कुछ एक डॉट दिखाई देता है, अगर वो डॉट है तो मान लीजिए कि ये फीमेल है, जिसके डॉट दिखाई नहीं देता है वो MALE है, ठीक है। इसके बाद में बात करते हैं कि दोस्तों इसका जो चेहरा होता है, चेहरे से भी अपन पता लगा सकते हैं MALE फीमेल का। अगर जो ज़्यादा ही इस चीज़ को जानते हैं तो वो चेहरे को देख के बता देते हैं कि ये MALE है या फीमेल। तो ये चेहरे से समझना बहुत मुश्किल है, तो चेहरे से भी पता लग जाता है MALE फीमेल का। जैसे कि इसकी जो कलकी होती है उसमें हल्के हल्के जैसे कि रेड दिखाई देता है, जैसे कि डॉट डॉट से, तो वो MALE होता है। और जिसमें डॉट्स दिखाई नहीं देते हैं बिल्कुल भी, जो जो कलकी होती है उसकी जगह बिल्कुल साफ रहती है, उसमें मतलब डॉट्स नहीं होते हैं, तो वो मान लीजिए कि फीमेल है, ठीक है। इसे भी अपन पता लगा सकते हैं। इस तरीके से दोस्तों आप MALE फीमेल की पहचान करके उनको आप अलग कर सकते हैं। जैसे कि जो सेल के लिए चिक्स निकालते हैं तो अगर किसी को MALE ज़्यादा चाहिए, किसी को फीमेल ज़्यादा चाहिए, तो इस तरीके से आप पहचान करके और अपने जो चिक्स बेचते हैं या अपने सेल करते हैं तो उनको आप इस तरीके से पहचान के और सेल कर सकते हैं। तो इसमें क्या है कि ज़्यादा अपन को नुकसान नहीं होने वाला। अगर आपको फीमेल देना है तो आप फीमेल दे सकते हैं, अगर MALE देना है तो आप MALE दे सकते हैं। इस तरीके से आप पहचान करके आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प होने वाली है, ठीक है। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो जिसमें MALE फीमेल की पहचान करने के बारे में बताया गया था। और दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि आपको ये वीडियो पसंद आएगा। पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट करके बताएं कि आपको वीडियो कैसा लगा। ज़रूरतमंद दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। दोस्तों आप चैनल पर आते हैं, वीडियो भी देखते हैं, लेकिन वीडियो को लाइक नहीं करते हैं, आप नहीं अभी तक चैनल को सब्सक्राइब कर रखा है तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और जिसने कर रखा है उसको बहुत बहुत धन्यवाद। तो दोस्तों मिलते हैं कुछ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय जवान जय किसान, बाय बाय।